तो हेलो फ्रेंट्स मैं रहुल तिवारी और यूटुब चैनल टेकनिकल रहुल दोस्तों इन्फिनिक्स अपना एक नया स्मार्टफोन यहां पर लॉंच करने वाला है इसका नाम है इन्फिनिक्स होट एस फाइफ और यहां पर इस स्मार्टफोन की जितने भी फीचर्स हैं दिरे करके बाहर आ रहे हैं पिछले समय कुछ अगर मैं अपली वीडियोस के बात करते हूं तो मैंने पहले से यहां पर दो वीडियो इस स्मार्टफोन पर बना दिया है और जो सबसे पहले वीडियो उसमें बताया था कि यहां पर आपको 40 MP का Qaud rear camera मिलने वाला है लेकिन उ यहां पर आपको जो camera मिलेगा, वो quad rear camera मिलने वाला है, और यह स्मार्टफोन होला है, मतलब काफी सारे features आपको इस smartphone यहां पर देखने के लिए मिलेंगे, जो कि अभी तक किसी पी smartphone में इस price range में देखने के लिए नहीं मिले हैं, तो आज किसी वीडियो में आप से बात करने व यहां पर आपको 6.52 इंचेज का IPS LCD डिस्प्ले पैनल यहां पर देखने के लिए मिलेगा, और यह जो डिस्प्ले होने वाला है, वो पहला ऐसा smartphone होने वाला है, जिसमें आपको इस price range में यहां पर पंच होल डिस्प्ले डियाइन देखने के लिए मिलेगा, बात करता हूं, मैं यहां पर audio detail की, तो यहां पर अगर बार करता हूं, प्रोसेसर की, तो यहां पर आपको MediaTek का Helio P22 प्रोसेसर यहां पर देखने के लिए मिलेगा, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा यहां पर और अच्छा प्रोसेसर यहां पर देना चाहिए था, इंफनिस को, क्योंकि य यहां पर इंफनिस दिरिद्रे करके, जिदें फीचर्स हैं, उनको यहां पर ला रहा है, तो हो सकता है, प्रोसेसर में भी आगे जलके कुछ यहां पर चेंज आ जाए, बात करता हूं, अगर में यहां पर camera quality के बारे में, तो यहां पर आपको quad rear camera, 4 camera setup पीछे यहां पर 40% यह confirm हो गया है, यहां पर quad rear camera देखने के लिए मिलने वाले हैं, यहां पर main sensor दिया गया है, 48 megapixel का प्लेस एक और camera यहां पर दिया जाएगा, जो कि 8 megapixel प्लस 5 megapixel प्लस 2 megapixel का camera आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा, बात करता हूं कर front camera के बारे में, तो front में जो camera बैटरी capacity के बारे में, तो यहां पर आपको 5000 इमेज की बैटरी में है, वो यहां पर देखने के लिए मिलेगी, और ज्यादे तर यूमर यहीं आ रहा है कि अभी इसमें आपको fast charging का भी support यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि इस price range में fast charging को हम यहां पर expect कर सकते इनफनीक के दोरा बात करता हूं, यहां पर इस इस smartphone के बीडेटेल की, तो यहां पर आपको fingerprint sensor मिलने वाल है पीछे की साइट और इसके साथ यहां पर आपको face unlock का भी option यहां पर अबलेबल रहेगा, और बात करता हूं, यहां पर इस smartphone की price की, तो यह जो smartphone है वो लगवा यहा यहां पर launch कर दिया जागा, इंडिया में बाराल देखते हैं, क्या कुछ और भी यहां पर leaks निकल कर क्याते हैं, इनफनीस के तरफ से, और यह स्मार्फोन ने कब तक यहां पर launch किया जाता है इंडिया में, तो दोस्तों यह था कुछ इस वीडियो में, आस्तर करता हूं छो प्लेफन फेस के लीजेगा